अस्सलामुअलैकुम, good morning children. SDMES BOY'S ENG MED SCHOOL में से मैं आपकी हीना टीचर, और आज का हमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश ग्रामर। तो ग्रामर लैंड की बुक में chapter number 8 has and have page number 52 पे। तो देखो हमने ये हैज़ have have का मैंने बेसिक आपको प्लूरल नाउन्स have has कब लगाते हैं वो मैंने आपको लास्ट पीरियड में समझाया था। तो अब हम आगे जाते हैं। अब देखो इसमें क्या है कि हैज़ एंड have use तो हमने किया, लेकिन अब उसके नेगेटिव सेंटेंसेस हमें सीखने हैं। तो देखो negative sentences, to make negative sentences we add not after do और डज। तो क्या लिखा है, मतलब नो का आंसर हम देते हैं तो हम डू या डज लगाते हैं। तो देखो डू जैसे कि with I you and plural nouns and pronouns plus not plus है। जैसे कि आई होगा, यू होगा और कोई भी प्लूरल नाउन और या प्रोनाउंस होगा तो हम क्या लगाएंगे, डू और प्लस not और प्लस have, ऐसा हम सेंटेंस बनाएंगे। अगर आगे स्टार्टिंग आई यू और कोई भी प्लूरल नाउन्स या प्रोनाउंस से होता है तो, तो उसमें आएगा डू। तो वैसे ही हम एग्जाम्पल इसमें देखते हैं, I have red shoes, तो हम इसका नेगेटिव आंसर करना है। तो मैंने जैसे समझाया कि I do और नेगेटिव देना है तो I do not have red shoes. समझ में आया? इसमें डज नहीं आएगा, उसमें सिर्फ डू आएगा। नेक्स्ट देखो, you have a violin, तो हम इसका आंसर कैसे देंगे, you do not have a violin. समझ में आया? नेक्स्ट देखो, we have 10 story books, तो ये भी प्लूरल है तो हम उसकी जगह पे क्या लेंगे, do plus not plus have, तो we do not have 10 story books. वैसे ही they have a lot of work, तो दे भी क्या है, प्लूरल, प्लूरल है, तो they do not have a lot, lot of work. समझ में आया? अब डज कहाँ पर यूज़ करेंगे तो मैं इसमें आपको समझा दूँ। Does with a singular noun और प्रोनाउंस। डज कब यूज़ होगा, कोई भी सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन, ही, शी और इट जब आएगा तब क्या होगा, डज लगाएंगे हम लोग, प्लस not plus have. समझ में आया? तो हम इसका सेंटेंस देखते हैं, she has a green bag, तो सी है तो हम क्या लगाएंगे, does. She does not have a green bag. समझ में आया? नेक्स्ट देखो ही, तो ही के साथ क्या होगा, डज, तो he has not school tomorrow, he does not have school tomorrow. Next देखो, It has a red beak, तो इट है तो हमने जैसे यहाँ देखा it does not have a red beak. समझ में आया? तब हम इसके एग्जाम्पल देखते हैं, नेगेटिव सेंटेंसेस हमें बनाने हैं। तो देखो, change this sentence to negative sentence, write the beginning this of this sentences. तो देखो, she has three brothers, तो सी डज नॉट, सी है तो डज आएगा, नॉट have तो हमें लगाना ही है, she does not have three brothers. समझ में आया? नेक्स्ट देखो, वी, तो ये प्लूरल है, तो we do not have a red car, we have a red car, और उसका नेगेटिव सेंटेंस क्या होगा? We do not have a red car. समझ में आया? नेक्स्ट देखो, ही है तो हम ही के साथ क्या लेंगे? He has a heavy cricket bat, तो ही डू लेंगे या डज? तो यहाँ पर हमने सीखा है डज, तो does not have a heavy cricket bat. समझ में आया बच्चों? नेक्स्ट देखो, द हाउस, तो क्या है? द हाउस है, तो ये कोई भी सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन है तो सिर्फ एक ही हाउस की बात की है, तो हम क्या लेंगे इसमें? Does. The house does not have a big garden. समझ में आया? नेक्स्ट देखो, they have a many goats, they तो यानी प्लूरल है, तो उसके साथ क्या होगा? They do not have many goats. समझ में आया बच्चों? नेक्स्ट देखो, it has a long tail, तो इट है तो हमने हैज़ भी है तो हम क्या लगाएंगे? Does. It does not have a long tail. समझ में आया बच्चों? नेक्स्ट देखो, ये हमने नेगेटिव सेंटेंस आज सीखे। अब हम आगे देखते हैं क्वेश्चंस। तो देखो, question begin with do और डज। हमने ये डू कैसे कहाँ पर आता है वो सीखा। अब हम डू या डज से क्या होगा, क्वेश्चन होगा, वो हमें इसमें सीखना है। तो देखो, for I, you, plural, plural nouns and pronouns, do plus you plus do plus you oblique I, we, they plus have. तो ऐसे इसका क्वेश्चन बनेगा। फॉर सिंगुलर नाउन, जैसे कि प्लूरल नाउन होगा तो उसमें डू लगेगा, जैसे हमने ऊपर भी देखा। और सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन होगा तो उसमें क्या लगेगा? Does plus she, he, it plus have. समझ में आया? और क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट देखो, इसके हम वर्ड ये सेंटेंसेस देखते हैं। Do you have a watch, तो हम उसका आंसर किसी में भी कर सकते हैं, यस, लेकिन यस आई यू का बोला है तो हम क्या लिखेंगे, I have a watch, क्योंकि ये मैंने आपको क्वेश्चन किया है। तो आप यस या नो में आंसर करेंगे तो, और नो में करना हो तो no I do not have a watch. Okay बच्चों, नेक्स्ट देखो, ये डू वाला था, अब ये डज वाला है। तो देखो, does he have a blue jacket, तो हम इसका आंसर यस में कैसे देंगे, यस he have है तो यहाँ पर ही के साथ क्या होगा, has, has a blue jacket. No में आंसर देना है तो no he does not have a blue jacket. Okay, तो हम इसके एग्जाम्पल देखते हैं बच्चों। Read this questions, complete the answer using do not और डज not. तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन है, do you have any eggs, तो हमें ऑलरेडी यहाँ पे दिया है नो, सिर्फ एक में ही हमने को आंसर देना है। तो no I do not have any eggs. No और आई, यू का बोला है तो हम हो गए या आई, और आई के साथ क्या लगेगा, do plus not plus have. समझ में आया, जैसे हमने आगे सीखा। नेक्स्ट देखो, does she have the red, red book, no, she है तो उसके साथ क्या होगा, does not have the red book. अब हमें आगे देखना है, does he have a red pen, no, he no में ही आंसर दिया है तो हम इसका नेगेटिव में ही आंसर देंगे क्योंकि हमने आगे नेगेटिव भी सीखा है। He does not have a red pen. Okay, next देखो, does a tricycle have four vehicles, तो इसका आंसर भी दिया हुआ है लेकिन नेगेटिव में दिया है, तो इसमें क्या होगा, no a tricycle does not have four wheels. समझ में आया। नेक्स्ट देखो, do we have any apples, no we do not, क्या आएगा, we do not have any apples. Next देखो, does it have a long neck, no, it, it है तो क्या लगेगा, does, it does not Have a long neck. Okay, तो इतना समझ में आया बच्चों। नेक्स्ट देखो, हम विथ हैज़ और हैव की ब्लैंक देखेंगे। तो देखो, Raka has a clever pet. Raka तो क्या है, लड़का या लड़की? लड़का है तो हैज़ आया। अब क्या है, ईट। जैसे ये हमारा क्या है, ईट, यानी कोई चीज़ के बारे में बात की है तो it blank a bushy tail, तो it has आएगा क्योंकि ये कोई चीज़ की बात की है और ये सिंगुलर नाउन भी है इसलिए। नेक्स्ट देखो, and is white in colour, it also, it also, तो ये भी क्या है, सिंगुलर, तो has very long ears. It is rabbit. Raka's friend Sara क्या है, ब्लैंक टू पेट्स। सारा लड़की है तो यहाँ पर क्या होगा, हैज़। हर पेट्स क्या है, हर पेट्स, ये एक से ज़्यादा है तो हम क्या लगाएंगे इसके साथ, have. Her pets have long furry tails. They also क्या है, they also है तो हम क्या लगाएंगे, have. They also have whiskers on their faces and are brown and white in colour. They are cats. Both Sara and Raka क्या है, बोथ की बात की है मतलब एक से ज़्यादा है तो इसमें क्या होगा, have. Have got cute pets. Do you, you है तो हम क्या लगाएंगे, have. Do you have any pets. समझ में आया, हैज़ और हैव कहाँ यूज़ करने हैं। तो हमारा आज का ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। ओके बेटा, वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और कुछ समझ में नहीं आता है तो फ़ोन करके पूछना है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।